हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं lecture number 4 ratio and proportion का। सब प्रीवियस लेक्चर में आपने पिछले दो लेक्चर में, लेक्चर नंबर 1, लेक्चर नंबर 2 में हमने रेशियो के बारे में डिस्कस किया था और आपके स्टडी मैट के क्वेश्चन को सॉल्व किया था। तो पिछली क्लास में आपने प्रोपोर्शन के कॉन्सेप्ट हमें करा दिए थे। प्रोपोर्शन क्या होता है, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन क्या होता है, फिर कंपोनेंडो, डिविडेंडो, अल्टरनेंडो, इन्वर्टेंडो, इन सब के बारे में आपने हमें बताया, एडेनेंडो, सबट्रानेंडो, और प्रोपोर्शन में कैसे आप किसी भी चीज़ को इक्वल करके के मान के आप सॉल्व करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में आपने हमें सिखाया। अब आप क्या करेंगे, अभी हम लोगों ने जो कॉन्सेप्ट सीखा है अब उसको अप्लाई करने वाले हैं। एक्सरसाइज है वन बी आपके स्टडी मैट का, जैसा कि हमने कहा था कि स्टडी मैट को हम लोग पूरी तरह से सॉल्व करते हुए आगे बढ़ेंगे। एक्सरसाइज है वन बी और उसका क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे। सर एक्सरसाइज रहेगी वन बी का क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। सर कोई नया कॉन्सेप्ट आया तो वही डिस्कस कर लिया जाएगा। वैसे जितना कॉन्सेप्ट हमने आपसे डिस्कस कर लिया है उसके बाहर से क्वेश्चन यहाँ पे आने वाला नहीं है। पहला ही क्वेश्चन लिखा हुआ है सर, क्या? Find the fourth proportional of 4 6 8। 4 6 और 8 का फोर्थ प्रोपोर्शनल बताइए। फोर्थ प्रोपोर्शन, तो प्रोपोर्शन में सर जब 3 नंबर ये दिए गए हैं और फोर्थ प्रोपोर्शन मान लीजिए x है, तो क्या ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन है? नहीं सर, यहाँ पे चारों टर्म दिए हुए हैं, 3 दिया हुआ है, एक मिसिंग है। और प्रोपोर्शन का मतलब होता है कि पहले से दूसरे का जो रेशियो है वही रेशियो तीसरे का चौथे से है। Four is to sorry six proportionate eight is to x, बस यही लिखना था आपको। इसका मतलब sir four by six equal to eight by x, तो एक्स की वैल्यू आ गई four x equal to six into eight, तो एक्स की वैल्यू हो गई six into eight divide by four, cancel हो गया टू, आंसर आ गया 12। सर प्रोपोर्शनेट था ये, फोर्थ प्रोपोर्शनेट निकालना था, इसको हम लोग first proportionate, second proportionate, third proportionate, fourth proportionate कहते हैं और इन दोनों को मिड वैल्यू भी बोलते हैं। इनको एक्सट्रीम्स भी बोलते हैं। ये सब चीजें मैंने आपसे पिछले लेक्चर में आपसे खूब डिस्कस किया था, इसीलिए अब क्वेश्चन लगाने में आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है। क्वेश्चन नंबर वन के बाद क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे आप। लिखा हुआ है sir third proportional of, third proportional किसका, ट्वेल्व एटीन और x. Third proportional sir, third proportional यानी दो नंबर दिए हुए हैं, प्रोपोर्शन में तो हमेशा चार नंबर चाहिए, पिछले ही क्लास में आपने सिखाया था, दो ही नंबर दिया हो, तीसरा नंबर फाइंड करने की बात करता हो, समझ जाइएगा कि ये कहेगा नहीं, समझना पड़ेगा, ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन है। क्या है ये? कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। और कंटिन्यूड प्रोपोर्शन है मतलब सर ये थर्ड ही, ये इस तरह से लिखेंगे, ट्वेल्व का जो रेशियो एटीन से है वही रेशियो एटीन का, ये मीन टर्म है, ये मिड वैल्यू है एटीन, और कंटिन्यूड प्रोपोर्शन से ट्वेल्व का जो एटीन से रेशियो होगा वही रेशियो एटीन का एक्स से होगा, वही रेशियो एटीन का एक्स से होगा। हो गया क्वेश्चन सॉल्व। यहाँ पे ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन नहीं था, ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन है। Twelve divide by eighteen equal to eighteen divide by x, sir cross multiply किया आपने, twelve equal to eighteen into eighteen, very good. X की value eighteen into eighteen divide by twelve, twelve से कैंसिल हुआ वन पॉइंट फाइव, ये आ गया sir twenty seven, answer twenty seven. Question number two solve हुआ, टू के बाद थ्री भी सॉल्व होगा। थर्ड में क्या लिखा हुआ है sir, mean proportional. Third question में लिखा हुआ है मीन प्रोपोर्शनल ऑफ twenty five, twenty five and eighty one का कह रहा है मीन प्रोपोर्शनल। मीन प्रोपोर्शनल मतलब बीच वाला टर्म गायब है, एक्स। तीन ही टर्म तो हुए सर, फिर इसका मतलब हमें समझ में आ गया तीन टर्म में अगर प्रोपोर्शन बात करता है तो वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन होता है, वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन होता है, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। समझ में आ गई सर बात। ये मीन वैल्यू है, यानी इसका मतलब ट्वेंटी फाइव का जो x से रेशियो होगा वही रेशियो x का एटी वन से होगा, x का एटी वन से होगा। twenty five divide by x equal to x by eighty one, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ट्वेंटी फाइव इंटू एटी वन, sir दोनों साइड का अंडर रूट करिएगा तो x इक्वल टू ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट फाइव, एटी वन का नाइन, ये आ गया फोर्टी फाइव, ये हो गया आंसर। मीन प्रोपोर्शनल जो होगा यानी कि ट्वेंटी फाइव का जो फोर्टी फाइव से रेशियो होगा वही रेशियो फोर्टी फाइव का एटी वन से होगा। ठीक है सर। थर्ड फोर्थ क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर है four, the number which has same ratio of twenty six, that of 6 to 13 is. Question करा है the number which has the same ratio to 26 that 6 has to 13। 6 का जो 13 से रेशियो है, बताइए 6 का जो 13 से रेशियो है, ऐसा कौन सा नंबर है जिसका रेशियो, जिसका रेशियो 26 से वही होगा, जिसका रेशियो 26 से वही होगा। यानी कि क्वेश्चन में फिर से पढ़िएगा, क्वेश्चन नंबर है 4, the number which has the same ratio to 26, the number has same ratio to 26, जो रेशियो इस नंबर का इससे होगा that 6 has to 13, 6 has to 13 is, यानी कि इस नंबर का जो रेशियो होगा 26 के साथ, वही रेशियो इसका इसके साथ होना है। मतलब प्रोपोर्शनेट है ये दोनों, इस रेशियो दोनों इक्वल हो गई तो प्रोपोर्शनेट लगा दिया हमने, यानी 6 का 13 से जो रेशियो होगा वही रेशियो x का 26 से होगा। क्वेश्चन ने यही बोला था। ठीक है सर, तो सॉल्व करने में कहाँ दिक्कत है। ये आ गया thirteen x equal to six into twenty six, तो x की वैल्यू हो गई six into twenty six divide by thirteen, two, ये वैल्यू मिल गई हमें 12। आंसर। आगे बढ़े, आंसर दिया भी है सर। क्वेश्चन नंबर 4 है, 11 10 21, none of these, none of these ही होगा। एक्स का 12 आया है, डी नन ऑफ दीज ही है, ठीक। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 5 में क्या लिखा हुआ पढ़ के बताएंगे आप। आप मेरे सामने होते मैं क्वेश्चन आपसे पढ़वाता, लेकिन आप दूर बैठे हुए हैं इसलिए क्वेश्चन हमको पढ़ना पड़ता है। The fourth proportional of two A A square C is two A, two A A square और सी का फोर्थ प्रोपोर्शनल माना क्या होगा, यही पूछ रहा है। टू ए फिर से पढ़ते हैं, A square A square C C उसका फोर्थ प्रोपोर्शनल x कितना होगा। ठीक है सर, क्या ये कंटिन्यूड रेशियो है? नहीं सर, ये कंटिन्यूड रेशियो नहीं है, तीन दिए हुए हैं, चौथा फाइंड करना है, प्रोपोर्शन में है। प्रोपोर्शन का मतलब होता है फर्स्ट टर्म का जो रेशियो सेकेंड टर्म से होता है वही रेशियो थर्ड टर्म का फोर्थ टर्म से होता है। Two A upon A square equal to C upon X दिया हुआ है, ए के से कैंसिल हो गया, two X equal to A C हो गया सर, तो एक्स की value A C divide by two, यही था आंसर। हो गया सर क्वेश्चन नंबर फाइव। हाँ सिक्स पे आइए, क्या लिखा है सर सिक्स नंबर क्वेश्चन में? If four numbers one by two, one by three, one by five, one by x are proportional, then the value of x. Sir one by two, one by three और क्या लिखा है one by five, one by five, then the value of one by x, ये वैल्यू फाइंड करनी है सर। इसका मतलब ये प्रोपोर्शनल है, प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है वन बाई टू का जो रेशियो वन बाई थ्री से होगा वही रेशियो, हमने अभी तक अपनी बात बदली नहीं है, कुछ भी आ जाए बात वही चल रही है। पहले का जो दूसरे से रेशियो होगा वही दूसरे का, सॉरी तीसरे का चौथे से होगा। वन बाई फाइव का वही रेशियो वन बाई एक्स से होगा। ठीक है sir, one by two whole upon one by three लिखा आपने, equal to one by five whole divide by one by x. इसको आप लिख सकते हैं थ्री बाई थ्री ऊपर चला जाएगा, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू, इधर मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा x by five. Cross multiply करने तो आता ही होगा आपको, टू एक्स, ये एक्स है, two x equal to fifteen, two x equal to fifteen, तो x equal to fifteen by two, cancel होके सेवन बाई पॉइंट फाइव, ये आ गया आपका आंसर। दिया है सर, कौन सा क्वेश्चन नंबर था सिक्स, फिफ्टीन बाई टू ही लिखा हुआ है सर, इसको इतना ही ठीक है, फिफ्टीन बाई टू का मतलब यही होता है सेवन पॉइंट फाइव होता है। ठीक, सेवन नंबर क्वेश्चन पे आए, लिखा है the mean proportional of twelve x square, twelve x square का मीन प्रोपोर्शनल एक्स, ये गायब है सर, ये, ये गायब है, ये निकालना है आपको ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, और ये दिया हुआ है, चलिए twenty seven y square, twenty seven y square का मीन प्रोपोर्शनल निकालना है सर। इसको थोड़ी देर के लिए ए मान ले, मीन प्रोपोर्शनल ए मान लीजिए सर। सर दो नंबर दिए थे, उसका मीन प्रोपोर्शनल फाइंड करना है, यानी जो सब मिला के तीन ही नंबर हुए, तीन नंबर दिया हुआ है, मतलब समझ में आ गया ये कंटिन्यूड रेशियो है। और कंटिन्यूड रेशियो में मीन प्रोपोर्शनल गायब है। मीन प्रोपोर्शनल का मतलब इसका जो इससे रेशियो है वही रेशियो इसका इससे होगा। बस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर का जो ए से रेशियो होगा वही रेशियो ए का ट्वेंटी सेवन वाई स्क्वायर से होगा। सर इसको ऐसे लिखा जा सकता है क्या, twenty twelve x square by A equal to A upon twenty seven y square. क्या क्रॉस मल्टीप्लाई करना होगा? हाँ, A square equal to twelve x square into twenty seven y square. क्या दोनों साइड का अंडर रूट करना होगा? हाँ, इधर का अंडर रूट करिए सर, ए हो जाएगा और एक्स स्क्वायर का अंडर रूट एक्स होता है, वाई स्क्वायर का अंडर रूट वाई होता है, सब मल्टीप्लाई में है। और ये दीजिए, ये हो गया इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सेवन का अंडर रूट। सर पूरा एक ही साथ ऐसे लिख दीजिए ना, twelve into twenty seven, twelve into twelve into twenty seven का अंडर रूट तीन सौ चौबीस और इसका अंडर रूट एटीन आता है सर, एटीन इसका मल्टीप्लाई करेंगे और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का एक्स वाई हो गया, ये आ गया सर आंसर। बस दोनों साइड का अंडर रूट लगा दिए हैं और ये हमें वैल्यू मिल गई। यही मीन प्रोपोर्शनल है, यही हमारा आंसर भी है, बस कोई नई बात नहीं है सर। क्वेश्चन नंबर सेवन था ये, लिख लिया आपने। क्वेश्चन नंबर है एट। आठवें क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है सर? लिखा हुआ है A by A equal to B by two, A equal to B by two ऐसे लिखा हुआ है उन्होंने। आगे लिखा हुआ है C by five, C by five, C by five. आपसे कहता है A is to B is to C का रेशियो क्या होगा, ये आप बताइए सर। यहाँ पे हमने आपको सिखाया था, ये इसके नीचे कुछ नहीं तो वन है, बी अगर अल्टरनेंडो लगा दीजिए तो A by B equal to क्या लिखा हुआ है, ये वन यहाँ चला जाएगा, यही तो सिखाए थे अल्टरनेंडो में, वन यहाँ से यहाँ चला जाएगा सर, यानी कि A by B equal to one by two, यानी A is to B ये हमें पता है कि ए इज टू बी का ratio one is to two का है, ये दिया हुआ है सर यहाँ से। सर इन दोनों को अगर इक्वल करेंगे तो टू अगर यहाँ भेज दीजिए, सी को यहाँ से यहाँ भेज दीजिए तो आंसर में कोई आंसर अंतर नहीं आता। क्यों सर? हमने बताया था अल्टरनेंडो, ये टू को इस जगह से इस जगह पे भेजिए, सी को इस जगह से इस जगह पे भेजिए, कोई अंतर आंसर में नहीं आता। अल्टरनेंडो पिछली क्लास में समझाया गया था। तो B by C equal to two by five, और इसको आप बोलेंगे बी इज टू सी का जो रेशियो है वो टू इज टू फाइव का है। और यहाँ से अब हमें A is to B is to C का रेशियो, सर ये तो आप रेशियो में ही सिखा चुके थे, कितनी बार सिखाएंगे, ये लीजिए सर। बी बीच में है, यहाँ ढूंढिए कॉमन कहाँ है, यही तो सिखाया गया था, कॉमन यही है सर। बी इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू में टू का मल्टीप्लाई हो गया सर फोर। ये पूछेगा तुम कितने गुना बढ़ गए, ये बोलेगा मैं दो गुना बढ़ गया हूं, तो वो एक बोलेगा अपने आप को भी दो गुना कर लो, ठीक है सर। फाइव पूछ रहा है इससे बी से, सी पूछ रहा है बी से, दोस्त पहले तुम टू थे और फोर हो गए हो, तो क्या मैं भी अपने आप को टू टाइम्स बढ़ा लूं, इंक्रीज कर लूं, जिससे हमारे रेशियो में कोई बदलाव ना हो। इसने कहा दोस्त कर सकते हो, मैं भी दो गुना तुम भी दो गुना हो जाओ, पहले जो रेशियो था वही रेशियो हम लोगों के बीच में अब भी रहेगा, सिर्फ हम कंपोजिट हो गए। सर टू फोर टेन लिखना ठीक है क्या? नहीं, सिंपलेस्ट फॉर्म में टू से सब कट जाएंगे, one is to two is to five, और यही है आपका आंसर। ठीक है सर, मतलब हम आपको कोई नई नई बात, नया कॉन्सेप्ट नहीं दे रहे हैं। हर एक क्वेश्चन में दो रेशियो दिए हुए हैं सर, ये बी इधर दे दिया, यहाँ भी लिख सकते हैं, वन यहाँ लिख सकते हैं, यानी कि ए इज टू बी का ratio one is to two दिया हुआ है, बी बाई सी का रेशियो टू बाई फाइव यानी टू इज टू फाइव दिया हुआ है। दोनों रेशियो दिख रहे हैं, कंपाउंड रेशियो बता दिए, यही बताना ही था। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या लिखा है सर नाइन में? उसी तरह का क्वेश्चन है क्या? नहीं, ए बाई थ्री, ये क्वेश्चन कुछ नए टाइप का लगता है। B by four equal to B by four C by seven, C by seven. फिर आपसे कहता है क्या फाइंड करना है, A plus B plus C upon C की वैल्यू क्या होगी, यही तो कह रहा है सर। एडेनेंडो आपने सिखाया था इसी के लिए तो कि हमें इसकी वैल्यू फाइंड नहीं करनी पड़ेगी। एडेनेंडो से देखिएगा क्या हो जाएगा, इन सबको ऐड करने पे जो रेशियो आता है A plus B plus C, और इसको भी ऐड कर लीजिए सेवन प्लस सेवन फोर्टीन, ये रेशियो इसके भी इक्वल, इसके भी रेशियो इसके भी इक्वल, किस प्रॉपर्टी से, ये सब प्रूफ भी करके दिखाए थे। एडेनेंडो याद आया, ठीक है सर, तो आपको क्या निकालना है, A plus B plus C, आपको ये वैल्यू निकालनी है जी, A plus B plus C upon में सी चाहिए। सर इसमें अल्टरनेंडो लगा दीजिए ना, सी को यहाँ से यहाँ लिख दीजिए और इसको यहाँ से यहाँ लिख दीजिए, आंसर में कोई अंतर नहीं आएगा। फोर्टीन बाई सेवन ये अल्टर कर दीजिए बस, आंसर में अंतर नहीं आता। पहला हमने आपको प्रॉपर्टी इन्वर्टेंडो सिखाया था, दूसरा अल्टरनेंडो सिखाए थे सर। ठीक है, तो अल्टरनेंडो से इसकी जगह को बदला जा सकता है, इसकी जगह यहाँ, इसकी जगह यहाँ, इसकी जगह यहाँ के बदले यहाँ कर दीजिए, इसकी जगह यहाँ के बदले यहाँ कर दीजिए। मैथ बुरा नहीं मानता क्योंकि उसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं होता, ये इक्वलिटी मेंटेन रहती है। इसलिए आप अपनी सुविधा के लिए, अपनी जरूरत के लिए ऐसा कर सकते हैं। करिए, यहाँ जरूरत है, यहाँ सर सी को यहाँ देखना चाहता है क्वेश्चन बनाने वाला, हमने कहा अल्टरनेंडो से इसको यहाँ भेज दिए और तुमको यहाँ भेज दिए। Fourteen by seven equal to A plus B plus C by C, इससे ये कैंसिल हो गया, टू आ गया आंसर। ठीक है सर, सर इस सवाल को तो ऐसे भी लगा सकते थे जी, A by three equal to B by four, sir altern addendum भूल गए, B by four C by seven, addendum भूल गए। अब क्या करें, A plus B plus C by C की वैल्यू निकालनी है। हमने कहा था जब को, कोई भी आ, आपको रास्ता ना दिखे, आपके सामने कोई मुश्किल आ जाए और इस तरह से लिखा गया हो इक्वल टू इक्वल टू, तो के मान लीजिएगा इसको इक्वल टू। सर के की जगह पे हम एक्स मान लें तो कुछ भी मान लीजिएगा, कोई एक वैल्यू मान लीजिएगा। ठीक है सर, तो ए की वैल्यू जब इसको इसके इक्वल करेंगे तो ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री के, जब इस ये भी इसके इक्वल है तो बी की वैल्यू हो जाएगी सर प्लस फोर के, और जब इसको इसके इक्वल करेंगे तो सी की वैल्यू हो जाएगी सेवन के, और फिर नीचे भी सी है तो सी की वैल्यू सेवन के, और यहाँ से ऊपर इसको ऐड करेंगे तो आएगा फोर्टीन के, नीचे आ गया सेवन के, के से के कैंसिल, सेवन से ये कैंसिल और टू आ गया आंसर। सर अगर एडेनेंडो दिख रहा है तो एडेनेंडो लगा दीजिए सर, दिमाग में एडेनेंडो नहीं आ रहा तो ये तो है, हम आंसर इससे भी निकालेंगे और ये भी आपका ऑप्शन रहेगा। आगे बढ़ें सर, क्वेश्चन नंबर नाइन भी हो गया, बढ़ते ही रहिए, रुकना नहीं है।
नाइन के बाद टेन नंबर क्वेश्चन में देखिएगा क्या दिया हुआ है। टेन नंबर ये स्टडी मैट के सभी क्वेश्चंस हैं। लिखा हुआ है P by Q equal to P by Q equal to R by S equal to two point five divide by one point five, ऐसा दिया हुआ है क्वेश्चन में। ठीक है सर, क्या कह रहा है ये, find the value of P S, P into S, P S मतलब P into S upon, upon Q R, Q into R, ये वैल्यू निकालनी है सर, इंटू आर। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। पी क्यू ये ऐसे है, ठीक है सर, तो पी क्यू की वैल्यू कितनी है सर, पी क्यू की वैल्यू इतने के इक्वल है, तो आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर सकते हैं सर। इसको ऐसे लिखा जा सकता है क्या, P by Q into S by R. Ji sir, into में है ये दोनों की, ये लिखा जाए, ये पी एस लिखा हुआ है, क्यू आर लिखा हुआ है, पी एस को पी एस क्यू अलग अलग कर दिया हमने। सर पी क्यू की वैल्यू तो दिया हुआ है two point five upon one point five, और आर एस की वैल्यू इतनी है, इस ये देखिएगा, अब इसको ढक लीजिए, इसका काम खत्म। आर बाई एस की वैल्यू इतनी है, तो सर एस बाई are की वैल्यू क्या होगी? हमने कहा था इन्वर्टेंडो भी पढ़ाए थे आपको नाम कि sir A by B equal to two by five है, तो क्या हम बी बाई ए नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं फाइव बाई टू सर। तो क्या आप एस बाई are नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं sir, one point five upon two point five sir, cancel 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 cancel, one by one, one by one को कहते हैं one is to one answer. Question number है इलेवन, क्या लिखा है sir, X upon Y, X upon Y equal to Z upon W, equal to Z upon W equal to two point five divide by one point five, then the value of x plus z upon y plus w, इसकी वैल्यू निकालनी है सर। ये जो वैल्यू निकालनी है, इसमें जो उनको इंफॉर्मेशन दी गई है वो रेशियो में दिया गया है, ये एक्चुअल नंबर नहीं है, ये हमें पता है। और हमें जब भी काम करना चाहिए, कोई वैल्यू फाइंड करनी चाहिए, एक्चुअल नंबर से फाइंड करनी चाहिए। रेशियो में आप ये बात बताए थे, क्योंकि एक्चुअल नंबर में एचसीएफ होता है वो सही नंबर होता है, जब रेशियो निकाला जाता है उसमें से एचसीएफ कैंसिल हो जाता है, ये वैल्यू असली वैल्यू नहीं होती, ये सिर्फ शॉर्टेस्ट वैल्यू होती है।
ठीक है, लेकिन हमने कहा था कि कभी भी कोई वैल्यू निकालनी हो तो हमेशा रेशियो वैल्यू यूज मत करिएगा सर, एक्चुअल वैल्यू पहले निकाल लीजिएगा तब किसी की वैल्यू बताइएगा। लेकिन अगर जो नई वैल्यू निकालनी है वो खुद रेशियो में है, जो नई वैल्यू निकालनी है वो खुद रेशियो में है और उसके हर एक टर्म में वेरिएबल है, तो रेशियो वाली वैल्यू भी वही आंसर देती है। ये बात मैंने आपको समझाई थी पिछले दो तीन क्लास में, ये चीज खूब चिल्ला चिल्ला के बोले थे, आप सुन लिए तो ठीक, नहीं सुने तो अभी सुन लीजिएगा। सर दोनों टर्म में वेरिएबल है, हाँ, ये वेरिएबल, ये वेरिएबल, ये वेरिएबल, ये वेरिएबल, हाँ सर ये रेशियो के फॉर्म में है, हाँ, तो पुट कर दीजिए सीधा सीधा। x की वैल्यू कितनी है 2.5 प्लस z की वैल्यू कितनी है 2.5, नीचे y प्लस y की वैल्यू वो भी 1.5, w की वैल्यू 1.5, आंसर 5/3 सर। अब क्या बताएं, आया आंसर? आया होगा सर, 5/3 आया, हो गया। क्वेश्चन नंबर 11 भी सॉल्व हो गया। आगे बढ़े, लिख लिया आपने। 11 के बाद 12 भी सॉल्व कराइए सर। ये लीजिए, 12 में क्या लिखा हुआ है, लिखा है sir five x minus three y, five x minus three y whole divide by five y minus three x, five y minus three x equal to three by four, equal to three by four, three by four. तो x अपॉन y की वैल्यू क्या होगी ये फाइंड करना है सर। x और y का रेशियो बताना है, ठीक है, फाइंड कर लेते हैं क्या करना है सबको। सॉरी, ये थ्री बाई कितना है, थ्री बाई फोर है सर। फोर तो आप बोले थे, y लिख दिए थे गलती से। फोर को मल्टीप्लाई करें, ट्वेंटी एक्स, फोर को मल्टीप्लाई करें, minus twelve y equal to three का मल्टीप्लाई करें, fifteen y minus nine y. Sir x को, अरे ये ये फिर गलती से लिखा है हमने कुछ, एक मिनट, थ्री एक्स है ये, ये थ्री एक्स है तो ये ये हो जाएगा नाइन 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 तो ठीक था। एक्स, सर एक्स को एक साइड में करिए, ये हो जाएगा ट्वेंटी एक्स और प्लस हो जाएगा nine x equal to y वाले को एक साइड में करिए, fifteen y plus twelve y, तभी तो दोनों का रेशियो निकालेंगे। इधर कितना एक्स हो गया, ट्वेंटी नाइन एक्स हो गया, इधर फिफ्टीन और ये ट्वेल्व, ट्वेंटी सेवन वाई हो गया सर। अब अल्टरनेंडो से ये देखिएगा, यहाँ y मल्टीप्लाई में है तो इधर x y डिवाइड में आ जाएगा सर, और ये 29 मल्टीप्लाई में है, ये 27 बाई 29 डिवाइड में चला जाएगा। मल्टीप्लाई करेंगे वापस यही वैल्यू आ जाएगी, यही है वो ratio 27 is to 29 answer.
क्या ये, ये भी नहीं दिया हुआ सर? ट्वेल्व नंबर में देख लीजिए, अ, twelve, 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 D option सही है, ठीक। जब ऑप्शन नहीं दिखता है तो हम लोग ये नन ऑफ दीज, डी का मतलब नन ऑफ दीज है, हो गया ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। थर्टीन में आगे बढ़ते हैं। थर्टीन भी सर इसी तरह का क्वेश्चन है। क्वेश्चन तो कुछ नया नहीं है, ले, लेकिन आप कहेंगे सर आपने ये क्वेश्चन छोड़ दिया, इसलिए मैं इसको छोड़ने वाला नहीं हूँ। A by B equal to, यानी A is to B equal to three is to two, sir B is to C, B is to C three is to five, three is to five. Find the value of A is to B is to C. इसको तेजी के साथ हम फाइंड कर रहे हैं सर, ये आप बहुत सिखा चुके। बी कॉमन है, ये लीजिए, मल्टीप्लाई करिए थ्री और टू का कितना लिख दिए सी, टू तुम कितने गुना बढ़ गए, तीन गुना, तो ये भी तीन गुना बढ़ जाएगा नाइन ए। सी पूछेगा बी तुम पहले तीन थे अब छह हो गए, कितने गुना बढ़े हो मल्टीप्लाई करवा के, दो गुना बढ़े हैं, तो ये भी सी भी अपने आप को दो गुना कर लिया और इनका रेशियो मिल चुका है sir nine is to six is to ten answer. Question number है फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, लिखा हुआ है क्वेश्चन में x by two y by three, x by two y by three equal to Z by seven, Z by seven. फिर क्या चाहता है ये, find the value of two x, find the value of two x minus five y, minus five y plus four z upon, upon two y equal to what. Sir इस तरह का जब भी क्वेश्चन आए, एड एंड एंड हो, सब्ट्रैक्ट एंड एंड हो, ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, तो आसान चीज है, के मान लीजिए, लगता ही रहेगा। x equal to to के है, तो सर टू इंटू टू के, वाई की वैल्यू इसके इक्वल करेंगे तो कितनी है थ्री के, तो ये हो जाएगा minus five into three के, फोर प्लस फोर जेड की वैल्यू कितनी है सर सेवन के इंटू सेवन के, बस सॉल्व हो गया। सर नीचे क्या है टू है, y की वैल्यू कितनी है सर थ्री के, टू और ये फोर के, फोर के एक कैमरा भी आता है, फोर इंटू के minus fifteen के plus twenty eight के अपॉन सिक्स के। आइए सॉल्व करें सर, twenty eight plus four thirty two, thirty two में से फिफ्टीन को माइनस कर दीजिए, थर्टी टू में से फिफ्टीन को माइनस करना, ये तो काफी कठिन क्वेश्चन है। Fifteen, seventeen K upon six K, K से K cancel, seventeen into six is to six, seventeen is to six दिया है सर डी ऑप्शन, ठीक है आंसर। सर एक क्वेश्चन और सॉल्व कराइए। देखिए क्वेश्चन इसमें कितने हैं टोटल, टोटल इसमें थर्टी क्वेश्चन हैं, तो हम एक ही क्लास में नहीं सॉल्व कराएंगे। आप भी कहेंगे सर बहुत जल्दी जल्दी सॉल्व करा देते हैं, इसको दो पार्ट में कर देते हैं सर, फिफ्टीन क्वेश्चन इस लेक्चर में और फिफ्टीन क्वेश्चन अगले लेक्चर में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया, फोर्टीन हो गया, फिफ्टीन सॉल्व करते हैं और फिर हम लोग अपने अपने घर को चलते हैं। अगली क्लास में मिलेंगे तो फिफ्टीन के बाद के क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। लिख लीजिए सर फिफ्टीन में क्या लिखा हुआ है। हम्म, एक्स अपॉन वाई, अरे कुछ नया नहीं था, फिफ्टीन छोड़ देने लायक है, लेकिन चलिए X upon Y equal to यानी X is to Y, X is to Y equal to two is to three, two is to three आगे लिखा हुआ है Y is to Z, Y is to Z equal to four is to three, four is to three, और आपसे कह रहा है एक्स वाई और जेड का रेशियो बताइए। सर वाई वाई कॉमन है, मल्टीप्लाई करिए, ट्वेल्व आया, ये चार गुना बढ़ा है तो इसको भी चार गुना बढ़ा दीजिए। सर ये तीन गुना बढ़ा है तो इसको भी तीन गुना कर दीजिए, और ये आपका रेशियो आ गया। थ्री से कैंसिल होगा क्या? हाँ थ्री नहीं होगा सर, टू से नहीं sir answer. Eight twelve nine, eight twelve nine, none of these, two three four three, two three four three, दो से नाइन मल्टीप्लाई ट्वेल्व, चार आठ तीन नौ। सर डी ऑप्शन ही होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का डी ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का डी नन ऑफ दीज, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई ऑप्शन नहीं था, ये हमारा आंसर ठीक है। कॉन्सेप्ट वही बात वही, तो आंसर कैसे डिफरेंट हो सकता है, इसमें नहीं देता है यानी नन ऑफ दीज कर देता है उसको। वेरी गुड सर, तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।